स्वामीनारायण भगवान की जय। आज विश्व भर में एक बात हम सभी को देखने मिलती है, जो जो स्वामीनारायण भगवान के आश्रित होते हैं, वे सब सभी प्रकार से सुखी संपन्न होते हैं, क्योंकि उसकी मूल वजह है स्वामीनारायण भगवान स्वयं ने अपने हाथों से लिखी हुई और उनके आश्रितों को प्रदान की हुई शिक्षापत्री। एक छोटा सा ग्रंथ, लेकिन भारत के 350 ग्रंथों का सार उसमें स्वयं प्रभु ने निहित कर रखा है। यह शिक्षापत्री भगवान स्वामीनारायण ने आज से एक सौ छियानवे वर्ष पूर्व गुजरात स्थित स्वामीनारायण संप्रदाय का मूर्धन्य यात्रा धाम वड़ताल धाम में रह कर के लिखी थी। और इसीलिए आज वड़ताल धाम में जो भी जाते हैं वे अवश्य शिक्षापत्री लेखन स्थान का दर्शन करते हैं और गौरव महसूस करते हैं। जो जो इस शिक्षापत्री का पालन करते हैं वे सब सब प्रकार से सुखी होते हैं, आनंद महसूस करते हैं। हम सभी को ये प्रभु कृपा से प्राप्त हुआ। स्वयं प्रभु ने जैसे पाँच हजार साल पहले श्रीमुख से गीता जी का श्रवण करवाया था, इसी तरह सर्वावतारी भगवान श्री स्वामीनारायण ने अपने हाथ से एक ग्रंथ दिया, उसका नाम रखा शिक्षापत्री। हमारे भारत के प्रथम गृह मंत्री श्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने एक बार ऐसा कहा था कि सहजानंद स्वामी लिखित शिक्षापत्री का पालन भारत में यदि सही मायने में सब करने लगे तो इस देश को इतना ज़्यादा फायदा होगा जहां पुलिस विभाग की कोई ज़रूरत ही नहीं महसूस होगी। इस बात से हम समझ सकते हैं कि शिक्षापत्री में स्वामीनारायण भगवान ने सभी जीवों के लिए सब प्रकार का ऐसा नियम दे रखा है कि यदि हम उसका पालन करें, हम उसको फॉलो करते रहे, तो हमारे जीवन में कभी किसी प्रकार का दुख नहीं आएगा और हम सब प्रकार के सुख प्राप्त कर पाएंगे। और इसीलिए स्वामीनारायण भगवान ने इसी शिक्षापत्री में लिखा है कि जो भी इस शिक्षापत्री का पालन करेगा वो धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष को भी प्राप्त कर पाएगा।
और इतना बहुत बड़ा महत्व समझ करके हमारे गुरुजी परम पूज्यपाद सदगुरु श्री ज्ञान जीवन दास जी स्वामी ने वो शिक्षा पत्रिका अभी अभी अपने संतों और हरिभक्तों को आज्ञा दे करके हस्तलिखित एक स्वरूप तैयार करवाया है। वो हस्तलिखित मैन्युस्क्रिप्ट की साइज़ है चार स्क्वायर मीटर्स और ये शिक्षापत्री कुंडल धाम में तैयार हुई है और ये बात जान करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज किया है। यह रिकॉर्ड स्वामीनारायण भगवान की शिक्षापत्री पर प्राप्त हुआ। यह बात सुन करके हम सभी करोड़ों स्वामीनारायण भगवान के अनुयायी को गौरव महसूस हुआ और शिक्षापत्री का महत्व में एक नया सोपान ऐड हो गया। यदि हम ये बात सुनते हुए शिक्षापत्री का पठन करेंगे और श्रवण करेंगे, इसका अनुसरण करेंगे तो हमारे जीवन में भी सभी प्रकार से सुख सुख और सुख प्राप्त होगा। आज इस गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड लार्जेस्ट मैन्युस्क्रिप्ट जब शिक्षापत्री को प्राप्त हुआ है, तब इस प्रसंग और इस रिकॉर्ड को लोकार्पित करते हुए हम सभी करोड़ों स्वामीनारायण भगवान के अनुयायी को बहुत आनंद हो रहा है, क्योंकि भारतीय हिंदू संस्कृति का एक गौरव बढ़ाने वाला प्रसंग है। इसलिए हमारे गुरुजी परम पूज्यपाद ज्ञान जीवन दास जी स्वामी और जिन्होंने इस हस्तलिखित मैन्युस्क्रिप्ट तैयार करने के लिए जो भी अपनी कला, अपनी मेहनत लगाई है, उन सभी को मैं बारंबार प्रणाम करता हुआ जय स्वामीनारायण कह के हमारी शुभकामनाएँ अभिव्यक्त करता हूँ। जय स्वामीनारायण।